नमस्कार, स्वागत है आपका sagar coaching centre bhagwanpur में। मैं हूं श्रवण कुमार सागर। आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर के आए nmms reasoning chapter 1, जिसमें हम देखेंगे अल्फ़ाबेट reasoning tricks. तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दें कि आपको अगर रीजनिंग बनाना है, जल्दी में बनाना है, तो आपको ए से जेड तक के अल्फ़ाबेट का क्रम याद रहना चाहिए, तब आप जल्दी में रीजनिंग बना सकते हैं। तो पिछले वीडियो में हम बता दिए थे कि ए से जेड तक के अक्षर को क्रम सहित कैसे याद करेंगे, सीधा और विपरीत में भी। तो चलिए आज की वीडियो में उससे आगे हम सीखते हैं, क्वेश्चन को देखते हैं, तब आपको बेहतर समझ में आएगा। तो पहला क्वेश्चन है, ए का मूल्य 1 और जेड का मूल्य 26 है, तो 17 किस अक्षर को दर्शाती है? तो देखिए यहाँ पर क्या है, ए का मूल्य 1 का क्या मतलब, ए बी सी डी में 1 जो है 1 नंबर पे होता है, जेड 26 नंबर पे होता है। तो यहाँ पूछा जा रहा है 17 नंबर पे कौन सा अक्षर होगा। तो अगर आपको याद है तो आप एक बार में आंसर दे सकते हैं कि कौन होगा। 17 नंबर क्या होता है, क्यू होता है ना। तो ऑप्शन नंबर पहला हमारा क्या है, सही है। इसी तरह से दूसरा प्रश्न लेते हैं। इसमें आपको हम अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन बताएंगे। पहले कुछ आसान प्रश्न लेते हैं, फिर आगे इससे अधिक भारी वाला क्वेश्चन भी आएगा इसी वीडियो में। तो अलग-अलग टाइप का क्वेश्चन होना है, तो आपको पूरा वीडियो देखें। चलिए दूसरा प्रश्न है, अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर बाएं से 16वें स्थान पर है? यहाँ बाएं से का मतलब क्या है, जैसे आप अगर ए बी सी डी लिखते हैं तो इसमें क्या होता है, चलिए इसको जेड तक मान लीजिए। तो यहाँ पे देखिए ए कहाँ से शुरू होता है, आपके बाएं हाथ की ओर से शुरू होता है। तो ये हो गया बाएं से। बाएं से कहने का मतलब ए की ओर से गिनती करेंगे, अगर दाएं से कहा जाए तो जेड की ओर से गिनती करेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा। यहाँ पे पूछा क्या जा रहा है, कौन सा अक्षर बाएं से 16वें स्थान पर है। तो बाएं से मतलब ए से, तो ए से गिनती करेंगे तो 16वें स्थान पर कौन होता है, पी होता है। ठीक है, तो तीसरा ऑप्शन इसका क्या है, सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर बाएं से 20वें स्थान पर है? बताइए बाएं से 20वां स्थान क्या होता है, टी ट्वेंटी आप जानते हैं, है ना, 20वां स्थान पे हमारा टी होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर दाएं से 12वें स्थान पर है? इस बार कहाँ से पूछा गया, दाएं से, यानी कि जेड की ओर से गिनती शुरू हो रहा है, है ना। तो इसमें कैसे हम करेंगे, तो इसके लिए आपको विपरीत क्रम याद रखना है। तो हम बता दिए थे, जैसे ए का क्या होता है जेड, बी का वाई, सी का एक्स, है ना, इसी तरह से डी का डब्लू। तो ये बता दिए थे पिछले वीडियो में, अगर आपने उसको नहीं देखा तो उसको देख लीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले हम दाएं से पूछा जा रहा है तो हम बाएं से ही लेंगे। जैसे बाएं से हम जानते हैं बारहवें स्थान पर क्या होता है, एल होता है। अब चूंकि यहाँ दाएं से पूछा तो एल का उल्टा आपको याद है, एल का उल्टा ओ होता है, तो ये हमारा ओ आंसर हो जाएगा। तो दाएं से पूछा जा रहा है तो हम क्या करेंगे, बाएं से अक्षर ले लेंगे और उसका विपरीत जो होता है तो विपरीत ले लेंगे, वही हमारा आंसर हो जाएगा। आपको एक फॉर्मूला बताए थे, L O V love, L का उल्टा ओ और वी का उल्टा ई, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर दाएं से दसवें स्थान पर, फिर कहाँ से पूछा जा रहा है, दाएं से, तो हम क्या लेंगे, पहले बाएं से ले लेते हैं, दसवें स्थान पे कौन है, और फिर उसका विपरीत कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे बाएं से कौन है आपको पता है, बाएं से जे है, है ना, और इसका विपरीत क्या होता है आपको बताए थे जोकर क्वीन, जे का विपरीत क्या होता है क्यू, तो हमारा तीसरा ऑप्शन सही है। चलिए छठा प्रश्न है, अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से पंद्रहवें अक्षर के बाएं दसवां अक्षर कौन होगा। अब इस टाइप का सवाल में आपको क्या करना है कि दिशा देखना है, ठीक है, यहाँ बाएं और यहाँ भी बाएं, तो अगर दिशा सेम हो, एक जैसा दिशा हो, जैसे कि बाएं बाएं है तो यहाँ पे हमें घटाना है, ठीक है, दाएं दाएं भी रहेगा तो घटाना है, यानी दिशा सेम हो तो घटाना है, दिशा अलग अलग हो तो जोड़ना है, याद रखेंगे। दिशा सेम होने पे क्या करना है, घटाना है, अलग अलग होने पर जोड़ना है। तो यहाँ बाएं है बाएं है, सेम है तो जोड़ेंगे, यहाँ पंद्रह है और यहाँ यहाँ पे सेम रहेगा तो घटाएंगे, अलग अलग रहेगा तो जोड़ेंगे, ये बताए थे अभी। तो सेम है तो क्या करेंगे, घटाएंगे, तो यहाँ किस में घटाएंगे, यहाँ दिया है पंद्रह, इधर दिया है दस, तो पंद्रह में से दस घटाएंगे क्या बचेगा, पाँच। अब ये देखना है कि पाँच नंबर पे कौन सा अक्षर होता है, तो ई होता है, तो इसका मतलब इसका सही आंसर होगा ई। कौन सा ऑप्शन में, पहला ऑप्शन में ही मिल गया। अगला प्रश्न देखिए, अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से नौवें अक्षर के बाएं तीसरा अक्षर कौन सा होगा। यहाँ पे देखिए क्या पूछा जा रहा है, बाएं, यहाँ भी देखिए बाएं, तो अभी आपको बताए दिशा सेम होने पर घटाना है, तो इधर से कौन है नौवां अक्षर, इधर से कौन है तीसरा अक्षर, तो नौ में से तीन गया, क्या बच जाएगा छः। छः नंबर पे कौन सा लेटर होता है, एफ होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न देखते हैं, करा आपके दाहिने से बीसवें अक्षर के दाएं नौवां अक्षर कौन सा होगा। इस बार किधर से पूछ रहा है, दाहिने से, मतलब जेड की ओर से गिनती होगा, याद रखना है। तो यहाँ पे पूछा रहा है, पहले देख लेते हैं दिशा दाहिना है, इधर भी दायां है, दिशा सेम है तो पहले तो घटाना है, तो बीस में से नौ गया, कितना बचा ग्यारह। आप जानते हैं बाएं से ग्यारह नंबर क्या होता है के, लेकिन यहाँ पूछा जा रहा है दाहिने से, तो के का जो विपरीत होता है ले लेंगे। के का विपरीत क्या होता है, के पी ठाकुर बताए थे, तो के का विपरीत पी होता है, तो इसका आंसर पी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ दाहिने से पूछा जा रहा है तो प्रोसेस सेम है, दिशा सेम है तो घटा लेंगे, तो ग्यारह होना चाहिए था, लेकिन यहाँ बाएं से पूछता तो के आंसर होता, चूंकि दाएं से पूछा है इसीलिए के का विपरीत ले लेंगे, वो आंसर हो जाएगा पी।
नौवां प्रश्न लेते हैं, यदि अंग्रेजी वर्णमाला को यहाँ उल्टे क्रम में लिखा जा रहा है, उल्टे क्रम का मतलब जेड वाई एक्स डब्ल्यू इस तरह से लिखा जा रहा है, है ना। तो दाएं से उन्नीसवें अक्षर के दाएं का आठवां अक्षर कौन सा होगा? प्रोसेस सेम है, दाएं से उन्नीसवां तो उन्नीस, अब फिर दाएं ही है तो सेम दिशा घटाएंगे तो उन्नीस में से आठ गया क्या बच गया ग्यारह, है ना। और ग्यारह नंबर पे हमारा क्या होता है के, तो के आंसर हो जाएगा। अब आप यहाँ कहेंगे कि यहाँ आप विपरीत क्यों नहीं लेंगे के का, क्योंकि हम ए बी सी डी को भी तो उल्टे क्रम में लिख दिया है, तो यहाँ पे हमें विपरीत लेने की आवश्यकता नहीं है, तो यहाँ के आंसर हो जाएगा। चलिए आगे दस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यदि अंग्रेजी वर्णमाला को उल्टे क्रम में लिखा जाए तो दाएं से उन्नीसवें स्थान के दाएं, यहाँ भी वही सेम प्रोसेस है, उन्नीस दाएं दाएं तो घटा लेंगे, कितना बच गया दस बच गया ना। दस नंबर क्या होता है जे होता है, चूंकि यहाँ पे उल्टा क्रम में ही लिख दिया है तो हमें इसको उल्टा करने की आवश्यकता नहीं है। इस प्रकार इसका आंसर क्या हो जाएगा जे हो जाएगा। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन में है, अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से चौदहवें अक्षर के दाएं का दसवां अक्षर कौन होगा? यहाँ है बाएं, यहाँ दाएं। अब अलग अलग दिशा का प्रश्न है तो बताए थे अलग अलग दिशा में जोड़ना है, तो चौदह दस कितने हो गए चौबीस। चौबीस नंबर कौन सा लेटर होता है एक्स होता है, तो एक्स इसका आंसर तीसरा ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से तीसरे अक्षर के बाएं, देखिए दाएं बाएं जोड़ना है तो तीसरा इधर है, इधर कौन है बारहवां, तो बारह तीन हो गया पंद्रह, ठीक है। पंद्रह नंबर क्या होता है हमारा ओ होता है, लेकिन इस सवाल में क्या कह रहा है यहाँ दाएं से, मतलब कि जेड की ओर से गिनती हो रहा है, बाएं से ना ये ओ हुआ पंद्रह हुआ, लेकिन सवाल पूछ रहा है दाएं से, बताइए, तो दाएं से के लिए ओ का हम विपरीत ले लेंगे, तो ओ का विपरीत क्या होता है एल, अभी बताए थे एल का उल्टा ओ, ओ का उल्टा एल, तो एल ले लेंगे, एल हमारा आंसर हो जाएगा, चूंकि दाएं से पूछ रहा है इसीलिए, तो इसका आंसर हो गया एल। यदि अंग्रेजी वर्णमाला को उल्टे क्रम में लिखा जाए, या उल्टा क्रम में लिख रहा है दाएं से बाएं, चलिए दाएं बाएं का कनेक्शन है तो जुटेगा, तो ग्यारह सात कितना हो गया अठारह, अठारह नंबर क्या होता है हमारा आर होता है, तो आर आंसर हो जाएगा इसका। यहाँ पे हमें उल्टाने की जरूरत नहीं है क्योंकि वर्णमाला को ही उल्टा करके लिख दिया गया है, तो आर ही आंसर हो जाएगा। अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से सात में और दाएं से पाँच में, चूंकि दाएं बाएं का कनेक्शन है तो जोड़ेंगे अलग अलग दिशा में, तो क्या हो गया बारह, बारह नंबर क्या होता है हमारा एल होता है, तो एल आंसर हो जाएगा। यहाँ बाएं से पूछ रहा है, उल्टाने की जरूरत नहीं है।
अंग्रेजी वर्णमाला बाएं से ग्यारहवें और दाएं से तीसरा। चलिए अलग अलग दिशा है ना, जोड़ेंगे, ग्यारह तीन हो गया चौदह, और पूछा किससे, बाएं से ही पूछा है तो अलग करने की जरूरत है नहीं। चौदह नंबर क्या होता है, एन होता है, तो तीसरा ऑप्शन सही है। चलिए अगला प्रश्न है अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से इक्कीसवें अक्षर और दाएं से दसवें अक्षर के ठीक मध्य का अक्षर हमें ज्ञात करना है। तो इसका फॉर्मूला होता है, अगर ठीक बीच या ठीक मध्य का अक्षर पूछे तो याद रखें इसका फॉर्मूला होता है सत्ताईस, ठीक है, सत्ताईस प्लस, अब यहाँ इस तरह से नहीं, चलिए इसका फॉर्मूला होगा बाएं प्लस सत्ताईस माइनस दाएं, ठीक है, याद कर लीजिए, बाएं प्लस सत्ताईस माइनस दाएं बट्टा दो, ये वाला सूत्र आपको लगाना है। कब लगाना है, जब ठीक बीच की संख्या पूछेगा या ठीक मध्य की संख्या पूछेगा, मध्य और बीच एक ही बात है, है ना। तो ये फॉर्मूला लग बाएं प्लस सत्ताईस माइनस दाएं बटे दो। तो यहाँ देखिए बाएं कितना दिया है इक्कीस, तो इक्कीस ले लीजिए, प्लस हो जाएगा सत्ताईस सूत्र से आएगा, ठीक है। दाएं, दाएं कितना दिया है दस, तो दस ले लीजिए, यहाँ पे कोष्ठ लगा लीजिए, बट्टे में दो कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे इक्कीस प्लस सत्ताईस में से दस जाएगा, कितना बच जाएगा सत्रह, बट्टे हो गया दो। तो इक्कीस और सत्रह को जोड़ेंगे क्या हो जाएगा अड़तीस, अड़तीस बट्टा दो तो उन्नीस आएगा कट के, तो उन्नीस, उन्नीस नंबर पे कौन सा लेटर होता है, एस होता है, तो ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा। तो इस प्रकार बनाना है। आगे बढ़ते हैं, सत्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ भी सेम सवाल है, ठीक बीच की संख्या पूछ रहा है, ठीक बीच में है, है ना, तो ठीक बीच की संख्या पूछ रहा है, तो यही बाएं प्लस सत्ताईस माइनस दाएं बटे दो, तो बाएं कितना है बीस प्लस सत्ताईस माइनस दाएं बटे क्या लेंगे दो, तो इसको सॉल्व कर लीजिए, आ जाएगा आंसर बीस प्लस सत्ताईस में से यहाँ पे आठ बच जाएगा ना, बटे दो, अट्ठाईस बटे दो यानी चौदह कट के आएगा, तो चौदह नंबर क्या होता है एन होता है, तो ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा। इसी तरह से अगला प्रश्न है बाएं, चलिए यहाँ भी ठीक मध्य का वही सवाल है, इक्कीस प्लस क्या हो जाएगा सत्ताईस माइनस अठारह बटे दो। चलिए सॉल्व कीजिएगा तो इक्कीस प्लस सत्ताईस में से अठारह गया नौ, तो इक्कीस नौ हो जाएगा कितना तीस, तीस का आधा पंद्रह, पंद्रह नंबर क्या होता है ओ होता है, तो ओ आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं अंग्रेजी वर्णमाला में ठीक मध्य की संख्या ये इसमें पूछ रहा है, तो अठारह प्लस सत्ताईस माइनस सत्रह बटा क्या हो जाएगा दो, तो अठारह प्लस ये हो गया दस बटा दो अट्ठाईस, अट्ठाईस बटा दो चौदह आएगा कट के, चौदह नंबर क्या आता है एन आता है। तो इस तरह से आसानी से आप बना सकते हैं। एक और देख लेते हैं, यहाँ बाएं से नौवें स्थान पर, दाएं से अठारहवें स्थान पर। तो यहाँ पे देखिए नौ प्लस सत्ताईस माइनस अठारह बट्टा हो गया दो, तो नौ प्लस सत्ताईस में से अठारह गया नौ बट्टा दो, नौ नौ अठारह बट्टा दो, कट के फिर क्या आ जाएगा, नौ ही आ जाएगा। चूँकि नौ नंबर स्थान पे तो ये था ही, और फिर भी नौ ही आ रहा है, तो इसके बीच में कोई संख्या थोड़ा ना होगा, तो नहीं होगा। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, कोई नहीं, क्योंकि नौ नंबर स्थान पे है ही, और नौ नंबर स्थान पे तो बीच में कैसे कोई होगा, दस ग्यारह होता तो होता, तो ऑप्शन डी सही है। इसमें ऐसे भी आप देखेंगे कि अठारह और सत्ताईस, अठारह और नौ जोड़ के सत्ताईस हो जाता है। इस कंडीशन में अगर छब्बीस से ज़्यादा हो जाए तो कोई नहीं होगा, ठीक है, यहाँ सत्ताईस हो जाए तो नहीं होगा। या सीधा सीधा देख लीजिए ना, नौ नौ था, नौ आया तो इसके बीच में कोई संख्या नहीं हो सकता। उस अक्षर के दाएं का सातवां अक्षर कौन है जो बाएं से नौवां है? तो यहाँ पे देखिए उस अक्षर के दाएं का सातवां अक्षर कौन है जो बाएं से नौवां है? तो बाएं से नौवां अक्षर कौन है? आपको पता है आई, आई, आई है, है ना, नौवां अक्षर कौन है, आई। अब क्या कह रहा है, उस अक्षर के दाएं का तीसरा, दाएं का सातवां अक्षर कौन सा है, है ना। तो बाएं से नौवां कौन था, आई, और इसके दाएं सातवां अक्षर कौन है, तो इसके दाएं सातवां अक्षर कौन है ये बताना है। तो इसके दाएं सात, अब दाएं कह रहा है तो इसका मतलब पीछे जाना होगा, तो पीछे जाएंगे तो घटाएंगे तो दो, दो नंबर क्या है, बी है, तो ये ऑप्शन ए सही हो जाएगा। फिर से देखते हैं अगला प्रश्न, कौन सा अक्षर डी के दाएं उतनी ही दूरी पर है जितनी दूरी पर एम की बाएं बी है? अब एम के बाएं बी कितनी दूरी पर है, तो देखिए एम तेरह नंबर पे होता है, बी दूसरा नंबर पे, तो इसका जो बीच का दूरी है कितना लेटर का फर्क है, ग्यारह लेटर का फर्क है, तो ग्यारह। तो अब कहता है डी के दाएं उतनी ही दूरी पर क्या है, डी के दाएं उतनी ही दूरी पर क्या है, तो डी के दाएं तो इस साइड जाएगा, है ना, तो डी के दाएं उतनी ही दूरी पर क्या है, तो डी हो गया चार नंबर पे और उसके आगे उतना ही दूरी पर ग्यारह जोड़ दीजिए, ग्यारह चार हो गया पंद्रह, तो पंद्रह नंबर पे क्या हो जाएगा हमारा, पंद्रह नंबर क्या है, ओ है, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। अगला देख लेते हैं, एच के दाएं चौथे अक्षर के बाएं नौवां अक्षर कौन सा होगा, है ना। एच के दाएं चौथा अक्षर, तो एच के दाएं, एच है दाएं इधर जाएगा, चौथा अक्षर तो चार इसमें बढ़ जाएगा तो आठ होता है ना ये, तो बारह हो गया, चौथे अक्षर के बाएं, अब बाएं का रहा तो पीछे जाएगा नौवां अक्षर, तो बाएं चले आइए, घटा दीजिए, क्या बच जाएगा तीन, तीन क्या हो जाएगा सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देख लेते हैं। अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर <clears throat> ई के दाहिनी ओर उतनी ही दूरी पर है जितनी दाईं दूरी पर पी के बाएं सी है। पी के बाएं सी कितनी दूरी पर, तीन सोलह, तो यहाँ पे तेरह का डिफरेंस है, तेरह अक्षर का। तो ई के दाहिनी ओर ई हो गया पाँच पे, अब दायां जाएंगे तो जुटेगा, तेरह पाँच हो गया अठारह, अठारह नंबर क्या होता है आर होता है। तो ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा सही है, तीसरा वाला सही है। अंतिम प्रश्न देखते हैं। बी से जो संबंध डी का है, ई से जो संबंध जी का है, वही संबंध आई का किससे है। तो बी और डी में क्या संबंध है, देखिए बी दो नंबर पर होता है, डी चार नंबर पे दो बढ़ा दिया, ये पाँच ये सात पे होता है तो यहाँ भी दो बढ़ा दिया, तो ये नौ पे होता है तो नौ दो ग्यारह, यानी क्या हो जाएगा के आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर पहला सही है। चलिए यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर आप किस चैप्टर का वीडियो देखना चाहते हैं वह भी कमेंट करें। चलिए धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।